नमस्कार सभी को, मैं अनिल बेनीवाल Ours Education के इस प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत करता हूं। तो सीटी एग्जाम के लिए स्पेशली जो mock test हमने स्टार्ट किए थे, अब तक 10 क्लास हमारी ऑलरेडी हो चुकी है, जो कि आपको Playlist में मिल जाएगी। आज 11वीं क्लास को कंटिन्यू करते हैं और पिछली क्लास के अंदर हमने इंडिया जी के और साइंस और स्टैटिक जी के क्वेश्चन कवर किए थे। आज की क्लास में कुछ Haryana जी के क्वेश्चन भी इसके अंदर ऐड करेंगे जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है और जिनमें कुछ एक कंफ्यूजन रहती है, वो क्वेश्चन इसके अंदर कवर करेंगे। तो शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने। उससे पहले देखिए इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, CET exam काफी नजदीक आ चुका है, तो अब टाइम है प्रैक्टिस करने का। और प्रैक्टिस करने के लिए टेस्ट बुक के ऊपर आज तक का सबसे अच्छा ऑफर जो चल रहा है दिवाली के ऊपर है, जिसके अंदर आपको जो पाँच सौ रुपये का पास था पहले वो हो चुका है तीन सौ रुपये का। और इस तीन सौ के ऊपर भी अगर आप कोड लगाते हो ओ ई टेन तो आपको एक साल का जो पास मिलेगा वो मिलेगा दो सौ सत्तर रुपये का, जो कि आज तक का सबसे कम प्राइस है टेस्ट बुक के ऊपर। और यहाँ पर आपको लगभग चालीस हजार प्लस mock test दिए गए हैं अलग अलग एग्जाम के। तो CET exam के लिए जैसे ही आप यहाँ पर जाओगे, CET exam को सिलेक्ट करके वहाँ पर आपको डेमो टेस्ट दिए गए हैं, तो वहाँ पर आपको डेमो टेस्ट लगा सकते हैं। और जैसे ही डेमो टेस्ट का आप एनालिसिस करोगे, सॉल्यूशन करोगे, तो वहाँ पर आपको ये मिलेगा कि वहाँ पर हर एक क्वेश्चन का डिटेल सॉल्यूशन जो है वो दिया गया है। और डिटेल सॉल्यूशन का फायदा ये है कि आपके एक क्वेश्चन के साथ और बहुत सारे क्वेश्चन कवर हो जाएंगे। और साथ ही यहाँ पर टेस्ट बुक के ऊपर आपको आपकी रैंक भी शो होती है, तो आप खुद की तैयारी देख सकते हैं कि आप इतने बच्चों के अंदर कहाँ पर स्टैंड करते हैं, आपकी तैयारी जो है वो किस लेवल की है। तो इसके लिए जो अच्छा ऑफर है आज आज का लिए ऑफर रहेगा, यानी कि तेईस और चौबीस तक ये ऑफर रहेगा। लिंक डिस्क्रिप्शन में जाकर वहां से विजिट करें और ओ ई टेन कोड लगाओगे तो आपको एक्स्ट्रा दस परसेंट का डिस्काउंट दिया जाएगा। कर्णकोट का किला जो है वो कहां पर स्थित है? तो कर्णकोट का किला कहां पर स्थित है? यहां से आपके देखो जो कंफ्यूजिंग वाले क्वेश्चन है ना वो यहीं से बनते हैं। कर्णकोट का किला जब वो रहेगा आपका फतेहाबाद के रतिया के भट्टू बुआण के अंदर, ऑप्शन नंबर ए है इसका वो राइट आंसर है। इसके बाद क्वेश्चन जो बनता है कि कर्ण का किला, कर्ण का किला जो है वो कहां पर है? कर्ण का किला, और दूसरा पूछा जाता है कर्ण का टीला। तो कर्ण का किला और टीला दोनों के दोनों कहां पर है? ये कुरुक्षेत्र के अंदर हो जाएंगे, कर्ण के किला और टीला। उसके बाद करनाल में पूछा जाता है कर्ण नगरी किसको बोलते हैं? कर्ण नगरी या कर्ण झील ये कहां पर है? ये करनाल के अंदर हो जाएगी। रोहतक के अंदर कौन सा है? तो गौकर्ण का तालाब अगर आपसे पूछे, गौकर्ण का तालाब ये कहां पर है? ये रोहतक के अंदर हो जाएगा। तो ये ध्यान रखना, इन क्वेश्चन के अंदर कंफ्यूजन नहीं होना। कर्ण का किला कुरुक्षेत्र के अंदर, कर्ण का टीला जो है वो कहां पर? मिर्जापुर कुरुक्षेत्र के अंदर हो जाएगा। और बाकी कर्ण झील आप सभी को पता ही है। कर्णकोट का किला पूछा गया फतेहाबाद के रतिया के अंदर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए जो इसका वो राइट आंसर। महाराजा सूरजमल की किस नदी के किनारे धोखे से हत्या की गई थी? महाराजा सूरजमल का ये क्वेश्चन जो है ना, ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में देखा गया है, अभी के एग्जाम में जो हुए थे। महाराजा सूरजमल इनको क्या बोलते हैं? जाटों का प्लूटो जिनको बोला जाता है।
जाटों का प्लूटो बोला जाता है। इनकी मृत्यु कब की गई? इनकी हत्या जो है वो कब की गई? 25 दिसंबर सत्रह को किसके द्वारा की गई? नजीबुद्दौला के द्वारा जो है वो की गई, नजीबुद्दौला के द्वारा। तो नजीबुद्दौला ने किस नदी के किनारे? तो हिंडन नदी के किनारे हत्या की थी महाराजा सूरजमल की और 25 दिसंबर सत्रह को। महाराजा सूरजमल, इससे पहले आपको पता है जो कि 14 जनवरी 1761 को पानीपत का जो तीसरा युद्ध जो हुआ था, इस युद्ध के अंदर जो मराठे हार गए थे और इसका सबसे बड़ा रीजन ये भी बताया जाता है कि क्योंकि इन्होंने महाराजा सूरजमल की बातों को ध्यान नहीं दिया था और महाराजा सूरजमल के कहने पर ये नहीं चले थे, इसलिए मराठे हार गए थे। अगर यहाँ पर मराठे इनकी बात मान लेते तो शायद उस समय अहमद शाह अब्दाली यहाँ पर नहीं जीतता। तो इसका जो रहेगा वो हिंडन नदी ऑप्शन नंबर बी जो इसका वो राइट आंसर है। महाराजा सूरजमल, वैसे तो जो भरतपुर के राजा हुआ करते थे, भरतपुर का जो कह सकते हैं भरतपुर को किसने बनाया था वो महाराजा सूरजमल ने, लेकिन Haryana के अंदर इन्होंने क्या बनाया था? किशोरी महल, क्योंकि इनकी पत्नी जो उनका नाम था किशोरी और इसीलिए उनकी याद में इन्होंने Haryana के पलवल के अंदर किशोरी महल का निर्माण जो है वो करवाया था। इसके साथ ही एक इन्होंने तालाब भी बनाया था जो कौन सा है? किशोरी बाई तालाब। तो ये किशोरी बाई तालाब जो इसका दूसरा नाम जो है ना वो है सती का तालाब, और ये कहाँ पर है? ये भी आपका पलवल के होडल के अंदर है, पलवल के होडल के अंदर। होडल जो कि पलवल की विधानसभा की आरक्षित सीट है, वहीं पर ये आपका तालाब जो है वो रहेगा किशोरी महल पलवल के अंदर। तो इसका जो रहेगा हिंडन नदी राइट आंसर। अब देखो हिंडन नदी किसकी सहायक नदी? यमुना नदी की सहायक नदी हो जाएगी हिंडन नदी। अब यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए जो दे रखा है वो रावी नदी। तो रावी नदी के किनारे, या जिसका पुराना नाम क्या था, पुरुषनी नदी था, और इस पुरुषनी नदी के किनारे एक युद्ध होता है जो कौन सा था, जिसको हम बोलते हैं दस राग का युद्ध। दस राग का युद्ध, या जो किसके बीच में हुआ था, राजा सुदास के साथ जो युद्ध हुआ था दस राग का युद्ध। ये युद्ध किस नदी के किनारे? तो रावी या पुरुषनी नदी के किनारे हुआ था। नर्मदा नदी, तो नर्मदा नदी जो है इसके अगर पूछा जाए तो किसका राजा हर्षवर्धन था, हर्षवर्धन और किसके बीच में? पुलकेशिन द्वितीय जो है, हर्षवर्धन और पुलकेशिन द्वितीय के बीच में युद्ध होता है कौन सा? नर्मदा नदी के किनारे, और इस युद्ध में कौन? हर्षवर्धन हार जाता है, पुलकेशिन द्वितीय इस युद्ध में जीत जाता है। ऑप्शन नंबर बी हिंडन नदी के किनारे महाराजा सूरजमल की हत्या नजीबुद्दौला के द्वारा की गई थी। रोलट एक्ट भारत के किस वायसराय के अधीन पारित किया गया? रोलट एक्ट जिसको क्या बोलते हैं? काला कानून के नाम से जिसको जाना जाता है, काला कानून। और इसके साथ ही इसकी एक टैगलाइन जो एग्जाम में पूछी जाती है कि कौन सा? बिना अपील बिना वकील और बिना दलील, बिना अपील बिना वकील और बिना दलील। ये टैगलाइन किसके साथ संबंध है? बिना अपील बिना वकील बिना दलील का ये किसके साथ? रोलट एक्ट के साथ संबंधित है। और इस समय ये कब आया था? 19 मार्च 1919। देखो 19 19 19 तीन बार आ गया। 19 मार्च 1919 को रोलट एक्ट जब आया था तो उस समय कौन था? लॉर्ड चेम्सफोर्ड जो है वो भारत के अंदर वाइसराय था। तो कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी जो इसका वो राइट आंसर है, चेम्सफोर्ड। तो इसी रोलट एक्ट के विरोध में किसको गिरफ्तार किया गया था? वैसे एक्चुअली में देखा जाए तो रोलट एक्ट था क्या, इसके तहत क्या था कि अगर अंग्रेजों को ये लगता था कि कोई भी मतलब शक के तौर पर ये अगर किसी के ऊपर शक भी हो गया तब भी उठा को जेल में उसको डाल सकते थे, उसके ऊपर किसी तरह का कोई वकील करने की उसको अनुमति नहीं थी। तो ये था काला कानून। और इसके लिए सबसे पहले किसको गिरफ़्तार किया गया? एक तो सैफुद्दीन किचलू थे, सैफुद्दीन किचलू, और दूसरे कौन थे? डॉक्टर सत्यपाल। इन दोनों को गिरफ़्तार किया गया सबसे पहले और इनके गिरफ्तारी के विरोध में ही एक जलियांवाला बाग में जनसभा चल रही थी। आपको याद होगा तेरह अप्रैल 1919 बैसाखी वाले दिन यहाँ पर एक जनसभा चल रही थी शांतिपूर्वक तरीके से और इसके अंदर किसने तो जनरल डायर जो था उसने गोलियाँ चलवा दी थी। यहाँ पर सबसे बहुत बड़ा नरसंहार जो किया था और इसी तेरह अप्रैल 1919 के अंदर जो जनरल डायर ने हत्याकांड किया था, इसी के ऊपर एक आयोग बैठा था। उस आयोग को ध्यान रख लेना, वो कौन सा हो जाएगा? हंटर आयोग। कौन सा? हंटर आयोग जो है वो हो जाएगा, जो कि इसी नरसंहार के लिए एक आयोग बिठाया गया था इसकी इन्वेस्टिगेशन के लिए। और जब 13 अप्रैल 1919 को ये नरसंहार हुआ था तो एग्ज़ाम में जो क्वेश्चन बना यहाँ से, रविंद्रनाथ टैगोर ने कौन सी उपाधि लौटाई थी? सर की उपाधि लौटा दी थी रविंद्रनाथ टैगोर ने। महात्मा गांधी ने कौन सी उपाधि लौटाई थी? केसर ए हिंद। केसर ए हिंद की उपाधि लौटाई गई थी महात्मा गांधी के द्वारा। तो रोलेट एक्ट के समय कौन था? लॉर्ड चेम्सफोर्ड। विशाखा दत्त के द्वारा लिखित मुद्रा राक्षस पुस्तक किस भाषा में है? पुस्तक देखो इंपॉर्टेंट कौन कौन सी है। एक तो यहाँ पर दे रखी है कौन सी मुद्रा राक्षस, जो कि किसकी है? विशाखा दत्त की है। विशाखा दत्त। इसके बाद एक और पूछी जाती है ट्रेन टू पाकिस्तान, जो कि एग्ज़ाम में पूछी गई थी। ट्रेन टू पाकिस्तान, ये किसकी है? खुशवंत सिंह की। खुशवंत सिंह की पुस्तक है कौन सी? Train to Pakistan. इसके बाद पूछी जाती है पद्मावत। पद्मावत किसकी है? मलिक मोहम्मद जायसी। मलिक मोहम्मद जायसी जो है, इनकी पुस्तक कौन सी हो जाएगी? पद्मावत जो है वो हो जाएगी। तो ये ध्यान रखना। इसके बाद आपके लिए क्वेश्चन रहेगा कि हुमायूं नामा जो है ये पुस्तक किसकी है? कमेंट करके बता देना हुमायूं नामा किसकी पुस्तक है। तो ये विशाखा दत्त ने मुद्रा राक्षस लिखी थी, ये किस भाषा में? संस्कृत भाषा में लिखी गई थी। ऑप्शन नंबर सी जो इसका वो राइट आंसर रहेगा। भारतीय नौसेना अकादमी जो है वो कहाँ पर स्थित है? तो भारतीय नौसेना अकादमी नेवल अकेडमी कहाँ पर स्थित है? तो नौसेना के बारे में एक चीज पहले, चार दिसंबर को नौसेना दिवस हम मनाते हैं। इसके साथ ही इसके चीफ कौन है? Admiral R Hari Kumar. Admiral R Hari Kumar जो इसके चीफ हो जाएँगे किसके? नेवी के, यानी नौसेना के। इसकी अकादमी कहाँ पर है? एजीमाला के अंदर। एजीमाला कहाँ पर पड़ता है? केरल में अकादमी जो है वो हो जाएगी। इसके बाद देखो एक पूछी जाती है आईएमए, इंडियन मिलिट्री एकेडमी कहाँ पर है? ये देहरादून के अंदर। देहरादून में एक दूसरी भी है एफआरआई, फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट, ये भी कहाँ पर है? देहरादून के अंदर, देहरादून में हो जाएगी। इसके बाद एक राष्ट्रीय रक्षा अकादमी यानी कि आपकी आपकी नेशनल डिफेंस एकेडमी जो है उस वो कहाँ पर है? वो है खड़गवासला के अंदर। और ये खड़गवासला कहाँ पर है? पुणे महाराष्ट्र के अंदर हो जाएगा। नेक्स्ट, हीराकुंड बाँध जब वो किस राज्य में स्थित है? हीराकुंड बाँध किस नदी पर है? पहली बात महानदी के ऊपर हीराकुंड बाँध हो जाएगा। अगर आपसे ये पूछे भारत का सबसे लंबा बाँध कौन सा है? भारत का सबसे लंबा बाँध कौन सा? हीराकुंड बाँध। किस नदी पर? महानदी पर। कहां पर रहेगा? उड़ीसा के अंदर। ऑप्शन नंबर ए है इसका वो राइट आंसर। ये तो था सबसे लंबा। अगर आपसे ये पूछे सबसे ऊंचा बाँध कौन सा है तो वो हो जाएगा टिहरी बाँध, या जिसको टिहरी डैम बोल सकते हो, ये हो जाएगा सबसे ऊंचा बाँध। उड़ीसा के अंदर आपका कौन सा है? ये तो टिहरी बाँध कहां पर है? उत्तराखंड में है ये तो।
ठीक है, उड़ीसा में आपका हीराकुंड। नीरज चोपड़ा को कौन कौन सा पुरस्कार मिला है? नीरज चोपड़ा काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कोई भी एग्जाम उठा लेना, यहाँ से क्वेश्चन जरूर मिलेगा, क्योंकि नीरज चोपड़ा ने पहली बार जो ओलंपिक गेम जो हुए थे उसके अंदर इन्होंने भाला फेंक कर गोल्ड मेडल जीताया था। और कितनी मीटर गोल्ड मेडल, कितनी दूरी पर फेंका था? सतासी पॉइंट अट्ठावन मीटर की दूरी पर भाला फेंका था। कब की बात है ये? सात अगस्त की। और इसीलिए सात अगस्त को कौन सा दिवस मनाया जाता है? जेवेलियन थ्रो डे या भाला फेंक दिवस मनाया जाता है सात अगस्त को, क्योंकि नीरज चोपड़ा जो है इन्होंने व्यक्तिगत तौर पर यानी इंडिविजुअली जो है व्यक्तिगत तौर पर ये ओलंपिक के अंदर गोल्ड मेडल दिलाने वाले दूसरे पर्सन बने हैं। कौन? नीरज चोपड़ा। पहले कौन थे? पहले थे अभिनव बिंद्रा। और अभिनव बिंद्रा का किस खेल से संबंध है? शूटिंग से। तो शूटिंग के अंदर अभिनव बिंद्रा ने पहले व्यक्तिगत तौर पर जो गोल्ड मेडल जीताया था, दूसरा नीरज चोपड़ा का हो जाएगा। और नीरज चोपड़ा को कौन सा 2022 के अंदर चौथा सिविलियन अवार्ड पद्मश्री से इनको सम्मानित किया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका वो राइट आंसर। इसके साथ ही 2022 के अंदर इनको पद्म विशिष्ट सेवा पदक भी दिया गया। खेल का सबसे बड़ा पुरस्कार, भारत में सबसे बड़ा खेल का पुरस्कार है मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2021 में इनको दिया गया। ऑप्शन नंबर डी जो इसका वो राइट आंसर रहेगा। उपरोक्त सभी, ये सारे के सारे पुरस्कार दिए गए हैं नीरज चोपड़ा को। अभी हाल ही में एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के तौर पर डायमंड लीग, डायमंड लीग जीतने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? नीरज चोपड़ा। और इन्होंने अभी जो डायमंड लीग ज्यूरिक के अंदर हुई थी वो किसने जीती है? नीरज चोपड़ा ने जीती है। ठीक है, तो इसका ऑप्शन नंबर डी बनेगा। एक एग्जाम में क्वेश्चन आया था ओम प्रकाश करहाना, तो ओम प्रकाश करहाना जो इनका किस खेल से संबंध है? तो इनका संबंध है शॉट पुट से। दूसरा एक सीमा अंतिल पूनिया पूछा जाता है, सीमा अंतिल पूनिया किससे है? ये डिस्कस थ्रो से संबंध हो जाएगा सीमा अंतिल पूनिया का। नेक्स्ट, तुर्की, तुर्की की मुद्रा क्या है? तुर्की, तुर्की यानी कि टर्की जो देश है, टर्की, तो टर्की देश जो है ना इसने अभी हाल ही में अपना नाम बदला है और इस नाम क्या रखा है इसने? तुर्की जो है वो नाम रखा। इंपॉर्टेंट करंट अफेयर का क्वेश्चन, इसकी मुद्रा कौन सी है? तो टर्की लीरा जो है वो हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी जो है वो राइट आंसर। टका कहाँ की है? बांग्लादेश की जो है वो कौन सी टका जो है वो करेंसी हो जाएगी। ऋग्वेद में कितने मंडल है? ऋग्वेद सबसे पुराना वेद कौन सा है? सबसे पुराना वेद, तो सबसे पुराना वेद ऋग्वेद है। इसमें कुल मंडल कितने हैं? तो दस मंडल है। इन दस में अगर आपसे पूछे इंपॉर्टेंट एक तो तीसरा हो जाएगा, एक सातवां इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस तीसरे मंडल के अंदर वर्णन किया गया है किसका? गायत्री मंत्र का, और सातवें के अंदर किसका वर्णन किया गया है? दस राग युद्ध का वर्णन जो है वो किया गया है, है ना। दस राग युद्ध हमने अभी पढ़ा, पुरुषनी रावी नदी के किनारे हुआ था। तो ये तीसरे और सातवें मंडल के अंदर हो जाएगा और इसका जो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी, दस मंडल रहेंगे। पंडित शिवशंकर शर्मा जिनका हाल ही में निधन हुआ है, पंडित शिव कुमार शर्मा जिनका हाल ही में निधन हुआ है, तो ये किस वाद्य यंत्र से संबंधित है? पंडित शिव कुमार शर्मा जिनका भी हाल ही में दस मई 2022 को इनका निधन हुआ और ये किससे? संतूर से संबंधित है। ऑप्शन नंबर सी जो इसका वो राइट आंसर रहेगा। तबला से जाकिर हुसैन के बारे में पूछे किससे? तबले से संबंधित है। सितार से कौन है? पंडित रविशंकर, इनका संबंध हो जाएगा किससे? सितार से।
छोटू राम ने भाखड़ा बाँध समझौते पर किसके साथ हस्ताक्षर किए थे? भाखड़ा डैम के जन्मदाता आप सभी को पता है किसको बोलते हैं, सर छोटू राम को बोला जाता है। बिलासपुर के राजा के साथ इन्होंने समझौता किया था। Option number A right answer रहेगा। इसके साथ ही छोटू राम इनको एक उपाधि दी गई जो कि कौन सी है? दीन बंधु की उपाधि। और ये किसने दी थी? ये दी थी महात्मा गांधी ने। और किसने? एंड्रयूज के द्वारा ये उपाधि जो वो दी गई। कब की बात है? 1922 के अंदर ये उपाधि दी गई। और आपने पढ़ा होगा दीनबंधु, क्योंकि इनके नाम के आगे दीनबंधु लगता है और इनके नाम की यूनिवर्सिटी है कौन सी? Deenbandhu Chaudhary Chhotu Ram university of science and technology. कब? उन्नीस सौ सतासी के अंदर Haryana का प्रथम सरकारी इंजीनियरिंग कॉलेज जो बनाया गया कहाँ पर है? मुरथल के अंदर, मुरथल सोनीपत के अंदर हो जाएगा। तो ये दीनबंधु की उपाधि जो इनके नाम के आगे लगता है ना, ये दी गई थी महात्मा गांधी और एंड्रयूज के द्वारा 1922 के अंदर। इसके बाद 1927 के अंदर इनको एक और उपाधि दी गई अंग्रेजों के द्वारा, वो थी राय बहादुर की। 10 साल के बाद इनको उपाधि दी गई कौन सी? सर की उपाधि। तो ये तीन उपाधि इनके बारे में पूछी जाती है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, जो इंपॉर्टेंट है। सर छोटू राम जिनका जन्म कहाँ पर हुआ? इनका गढ़ी सांपला में हुआ और गढ़ी सांपला का नाम बदला गया, क्या रखा गया? छोटू राम नगर जो है वो रखा गया। और अभी एक गांव का नाम और बदला गया, अगर आपको याद होगा करंट अफेयर का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बाबरपुर, और ये बाबरपुर का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? गुरु नानकपुर जो वो इसका नाम रखा गया। कहां पर पड़ता है ये? पानीपत के अंदर है। पानीपत का गांव है बाबरपुर, जिसका नाम बदलकर गुरु नानकपुर रख दिया गया है। नेक्स्ट, लोकसभा का वर्णन निम्न में से किस अनुच्छेद में आता है? लोकसभा, जिसको हाउस ऑफ पीपल बोला जाता है, लोगों की सभा बोलते हैं, आर्टिकल 81 के अंदर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी जो इसका वो राइट आंसर है। और इसके साथ ही लोकसभा जिसका कार्यकाल कितना होता है? पांच साल का कार्यकाल होता है। एज कितनी? 25 वर्ष इसके लिए एज होती है। और इसमें कुल सीटें कितनी है? तो सीटें आप सभी को पता है पांच सौ बावन सीटें, मैक्सिमम पांच सौ बावन सीटें, जिनमें 530 तो जो है वो राज्य से चुनकर आते हैं, उसके बाद 20 जो वो केंद्र शासित प्रदेश थे और दो जो है वो हो जाएंगे एंग्लो इंडियन, आंग्ल भारतीय। हालांकि अभी आंग्ल भारतीय एंग्लो इंडियन का प्रावधान खत्म कर दिया गया है, अब ये दो सदस्य नहीं चुने जाएंगे। लेकिन ये जो 530 जो ये राज्य से चुने जाते हैं और ये जो यूनियन टेरिटरी है इनमें तेरह प्लस सात होगा, क्योंकि ये सात वो आपके एरिया हो जाएगा जो कि पीओके है, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर, वो एरिया कश्मीर का जो किसके पास है? पाकिस्तान के पास। तो इन सात के ऊपर तो इलेक्शन होते नहीं क्योंकि ये तो पाकिस्तान के अंडर में है। तो अभी कुल सीटें कितनी हो जाएगी? 543 सीटें हो जाएगी, पहले 545 थी, तो ये ध्यान रखना। ऑप्शन नंबर सी अनुच्छेद इक्यासी जो इसका राइट आंसर रहेगा। संसद का आर्टिकल 79, राज्यसभा का 80 आर्टिकल जो है वो हो जाएगा। सबसे ज्यादा सीटें कहां पर है, कितनी है, कमेंट करके बताना। बेटन कप किस खेल से संबंधित है? देखो बेटन कप अगर आपसे पूछे या पूछे आपसे रंगा स्वामी कप, या आपसे पूछे आगा खान कप, और या आपसे ये पूछे कि ध्यानचंद कप, ध्यानचंद कप, तो ये किस खेल से संबंधित है? ये सारे के सारे हॉकी से संबंधित हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर ए जो इसका वो राइट आंसर है। और देखो ध्यानचंद, मेजर ध्यानचंद के नाम पर सबसे बड़ा स्पोर्ट्स अवार्ड दिया जाता है, खेलों का पुरस्कार कौन सा? मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड। और मेजर ध्यानचंद की याद में कौन सा उनतीस अगस्त को हम एक दिवस मनाते हैं, जो कि कौन सा है? खेल दिवस मनाया जाता है उनतीस अगस्त को। देखो अभी हाल ही में अगर पूछे भारत के स्पोर्ट्स मिनिस्टर जो है वो कौन है? स्पोर्ट्स मिनिस्टर कौन है? अनुराग ठाकुर। अनुराग ठाकुर जब भी वर्तमान में अनुराग ठाकुर स्पोर्ट्स मिनिस्टर हो जाएंगे। वहीं पर अगर Haryana के अगर आपसे पूछे कि स्पोर्ट्स मिनिस्टर जो है वो कौन है, तो वो है संदीप सिंह। और इन संदीप सिंह का अगर ये पूछे कि किस खेल से संबंध है, ये भी हॉकी से संबंधित है। संदीप सिंह का संबंध हॉकी खेल से। संदीप सिंह को क्या बोलते हैं? इनका फ्लिकर सिंह के नाम से इनको जाना जाता है। क्या नाम से? फ्लिकर सिंह, फ्लिकर सिंह के नाम से। जैसे मेजर ध्यानचंद को क्या हॉकी के जादूगर बोलते हैं, उसी तरह संदीप सिंह को फ्लिकर सिंह। और इनके ऊपर एक मूवी बनी थी जिसका नाम था सूरमा, और इसमें इनका किरदार किसने निभाया था? दिलजीत सिंह, जो कि एक पंजाबी एक्टर और सिंगर है, उनके द्वारा सूरमा फिल्म में इनका किरदार निभाया गया था। माउंट एवरेस्ट पर फतेह करने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? माउंट एवरेस्ट पर अगर ये पूछे सबसे पहली बार कौन गया था, तो एडमंड हिलेरी और तेनजिन नोर्गे। तेनजिन नोर्गे ये गए थे सबसे पहले कहां पर? माउंट एवरेस्ट के ऊपर। कब की बात है? उन्नीस सौ तिरपन की बात है, जब ये माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाले पहले व्यक्ति बने थे एडमंड हिलेरी और तेनजिन नोर्गे। लेकिन यहाँ पर पूछा गया कि पहली भारतीय महिला बछेंद्री पाल हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सेकंड जो इसका वो राइट आंसर है। कब गई थी ये? तो ये गई थी 1984 में, उन्नीस सौ चौरासी में। और जिस मिशन के तहत ये गई थी उस मिशन का नाम रखा गया था एवरेस्ट 84, और इसके तहत जाने वाली पहली भारतीय महिला जो बनी वो बनी बछेंद्री पाल। अब यहाँ पर दिया गया संतोष यादव। संतोष यादव तो इंपॉर्टेंट है ही, क्योंकि संतोष यादव का संबंध आप सभी को पता है रेवाड़ी से है, और ये जो दो बार माउंट एवरेस्ट पर जाने वाली विश्व की प्रथम महिला बनी थी, विश्व की प्रथम महिला जो कि प्रथम फीमेल, जो कि कितनी बार, दो बार गई थी माउंट एवरेस्ट पर। और कब कब की बात है? मई उन्नीस सौ बानवे और पूरे एक साल के बाद मई उन्नीस सौ तिरानवे। दो बार जाने वाली विश्व की प्रथम महिला जो बनी वो बनी संतोष यादव। और बाकी इसका जो हो गया पहली भारतीय Bachendri Pal, option number B. Bachendri Pal को 2019 के अंदर इनको पद्म भूषण पुरस्कार भी दिया गया था। भारत में प्रथम जीआई टैग कब दिया गया? जीआई टैग जिसको क्या बोलते हैं? जियोग्राफिकल, जियोग्राफिकल इंडिकेशन। तो जियोग्राफिकल इंडिकेशन जो टैग दिया जाता है ये दिया जाता है किसी जगह की कोई स्पेशल चीज जो होती है उसको दिया जाता है। कितने टाइम के लिए? ये 10 साल के लिए जीआई टैग दिया जाता है। भारत में सबसे पहले किसको दिया गया था? तो दार्जिलिंग की चाय जो है, दार्जिलिंग की चाय जो उसको दिया गया सबसे पहले, कब की बात है? 2004 की। तो ऑप्शन नंबर सेकंड जो इसका वो राइट आंसर रहेगा। इसके साथ ही दार्जिलिंग कहाँ पर पड़ता है? वेस्ट बंगाल के अंदर, पश्चिम बंगाल के अंदर हो जाएगा। नेक्स्ट, भारत के तिरंगे झंडे को संविधान के द्वारा कब अपनाया गया? तिरंगा झंडा जो है, अगर इसके बारे में, हाँ कंफ्यूजिंग क्वेश्चन यहाँ पे क्या बनता है, यहाँ पर यह पूछा जाता है लंबाई और चौड़ाई का रेशियो कितना है, तो वो हो जाएगा तीन रेशियो दो। सभी को आता है, कोई दिक्कत नहीं इस क्वेश्चन में, लेकिन दिक्कत कहाँ पर आती है, अभी एक एग्जाम में आया था चौड़ाई और लंबाई का रेशियो बताओ, उसमें पहला ही ऑप्शन दिया गया था तीन रेशियो दो और लास्ट का था दो रेशियो तीन। तो यहाँ पर देखते पहले बार आंसर लगा देते हैं कि ठीक है ये आंसर होगा, लेकिन ये ध्यान रखना यहाँ पर चौड़ाई और लंबाई का पूछा गया तब आपको दो रेशियो तीन करना है, लंबाई और चौड़ाई का पूछे तीन रेशियो दो जो है वो हो जाएगा। भारत के तिरंगे को डिजाइन किसके द्वारा किया गया था? पिंगाली वेंकैया के द्वारा इसको डिजाइन किया गया और संविधान के द्वारा कब अपनाया गया? 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऑप्शन नंबर बी इसका वो राइट आंसर रहेगा इसका। दांतों के डॉक्टर द्वारा कौन सा दर्पण उपयोग में लाया जाता है? तो दांतों के डॉक्टर जो है ना वो किसका अवतल दर्पण का यूज करते हैं, कनकेव मिरर का यूज किया जाता है दांतों के डॉक्टर डेंटिस्ट के द्वारा। ईएनटी ईयर नोज थ्रोट जो डॉक्टर होते हैं, कान नाक गले का जो डॉक्टर है वो भी अवतल दर्पण यूज करते हैं। इसके साथ ही सोलर कुकर में पूछे तब भी कौन सा यूज होता है? सोलर कुकर में भी आपका अवतल दर्पण जो वो यूज किया जाता है, ठीक है। तो सर्च लाइट हो गया, इन सभी में आपका गाड़ियों की हेडलाइट के अंदर कौन सा होता है, तो वो सारे अवतल दर्पण इनके अंदर यूज किए जाते हैं। मिरर फॉर्मूला अगर आपसे पूछे मिरर फॉर्मूला जो है वो क्या होता है, मिरर फॉर्मूला, तो ध्यान रख लेना इसके बारे में। One by F is equal to one by V plus में वन बाई यू. इनमें यू आपका या वी मान लो, एक तो आपकी होगी जो distance from object from the mirror, यानी कि मिरर से ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस, मिरर से ऑब्जेक्ट कितनी दूर है, और दूसरा मिरर से जो आपकी इमेज जो बनी है वो कितनी दूर है, ये होता है mirror formula. Option number C अवतल दर्पण से इसका वो राइट आंसर रहेगा। इसके बाद देखो निश्चित दूरी में किसी वस्तु द्वारा तय की गई दूरी को क्या कहते हैं, तो वो कौन सा हो जाएगा? निश्चित दूरी, एक पार्टिकुलर डायरेक्शन के अंदर जो डिस्टेंस ट्रेवल की जाती है उसको बोलते हैं विस्थापन, यानी कि जिसको क्या बोलते हैं, डिस्प्लेसमेंट बोला जाता है, डिस्प्लेसमेंट। अब देखो विस्थापन और दूरी, एक तो डिस्प्लेसमेंट हो गया, एक ये डिस्टेंस है, इन दोनों में डिफरेंस क्या है, बिल्कुल ये ध्यान रखना, डिस्प्लेसमेंट और डिस्टेंस। डिस्टेंस आपका कभी भी जीरो नहीं हो सकता, डिस्प्लेसमेंट आपका जीरो हो सकता है। क्यों? क्योंकि डिस्टेंस तो होगी, डिस्टेंस तो आपकी होगी जितनी दूरी पर एक आदमी ट्रेवल करता है, यानी उसने जितनी दूरी तय की वो उसकी दूरी हो जाएगी, डिस्टेंस हो जाएगी। मान लो ये ए पॉइंट है, ये बी पॉइंट है, ए से बी पर गया एक आदमी, एक्स किलोमीटर दूरी है, बी से वापिस ए पर आया तो ये भी एक्स किलोमीटर दूरी, यानी इसने दूरी कितनी तय की है, तो दूरी इसने तय की है एक्स प्लस में एक्स, यानी कि दो एक्स मीटर दूरी तय कर ली। लेकिन यहाँ पर इसने डिस्प्लेसमेंट, विस्थापन क्या होता है, विस्थापन होता है जो फाइनल पॉइंट है, जिस पॉइंट से उसने चलना शुरू किया था और जिस पॉइंट पर वो रुक गया, उन दोनों के बीच की दूरी कितनी होगी, तो वो कितनी होगी, तो वो जीरो हो जाएगी ना यहाँ पे, क्योंकि यहाँ से चलना शुरू किया यहीं पे वापिस आ गया, तो डिस्प्लेसमेंट आपका जीरो हो सकता है, लेकिन डिस्टेंस आपका ज़ीरो नहीं हो सकता। ध्वनि की माप की इकाई जो है वो क्या है? ध्वनि साउंड की जो हम किसमें मापते हैं? डेसिबल के अंदर, ऑप्शन नंबर सी। लेकिन वहीं पे हर्ट्स दिया गया तो फ्रीक्वेंसी ऑफ़ साउंड किसमें मापते हैं? फ्रीक्वेंसी ऑफ़ साउंड ये किसमें? तो ये हर्ट्स के अंदर मापा जाता है, ऑप्शन नंबर सेकंड थर्ड जो है वो राइट आंसर। हीमोग्लोबिन में कौन सी धातु पाई जाती है? Haemoglobin H B H B के नाम से जिनको डिनोट करते हैं, हीमोग्लोबिन आरबीसी के अंदर हमारा पाया जाता है और आरबीसी रेड ब्लड सेल, जिसकी वजह से आरबीसी का कलर जो है वो कौन सा होता है, यानी हमारे ब्लड का कलर जो किस वजह का लाल रंग का होता है। इसके अंदर आयरन पाया जाता है, ऑप्शन नंबर डी जो इसका वो राइट आंसर है। हीमोग्लोबिन एक तरह का क्या होता है, प्रोटीन होता है हीमोग्लोबिन। कोबाल्ट, कोबाल्ट धातु किसमें? विटामिन बी बारह के अंदर पाया जाता है, जिसका नाम क्या है, साइनो कोबाल्मिन जो है इसका नाम हो जाएगा। नेक्स्ट, मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? यहाँ पर देखो सबसे बड़ी ग्रंथि, एक तो ये हो गया सबसे बड़ी ग्रंथि, यहाँ पर देखो तीन तरह के क्वेश्चन बनते हैं। सबसे बड़ी ग्लैंड कौन सी? यकृत। उसके बाद सबसे बड़ी मिक्स्ड ग्लैंड, सबसे बड़ी मिक्स्ड ग्लैंड मिश्रित ग्रंथि कौन सी? अग्नाशय, जिसको पेनक्रियाज बोलते हैं। और सबसे बड़ा ऑर्गन कौन सा है? सबसे बड़ा ऑर्गन वो कौन सा हो जाएगा? त्वचा यानी कि स्किन हो जाएगी। अब देखो यकृत इंपॉर्टेंट हो जाएगा क्योंकि यकृत एक प्रोटीन बनाता है, कौन सा? जिसको बोलते हैं हिपेरिन। और ये हिपेरिन पूछा जाता है कि किस, कौन बनाता है इसको, तो यकृत बनाता है, लीवर बनाता है। इसका काम क्या है? जैसे हमारी वेन जो है, जो हमारी नसें जो है, नसों के अंदर जो ब्लड का फ्लो होता है ना, उसको पर्टिकुलर चलता रहे। यानी कि देखो जैसे हम पढ़ते हैं रक्त का थक्का, रक्त का थक्का जमने का मतलब यह है कि कहीं पर चोट लग जाए तो वहां से ब्लड बाहर ना निकले, इसीलिए ब्लड का थक्का जरूरी होता है। क्या अगर थक्का हमारी ब्लड, हमारे जो नसें जो है उसके अंदर अगर ब्लड का थक्का जम गया तो क्या कोई जीवित रहेगा? मतलब उसकी डेथ हो जाएगी उसी टाइम। तो जो हमारी ब्लड जो है यानी वेन जो है, नसों जो है, उनके अंदर ब्लड ना जमे, उनका क्लोट ना हो, इसके लिए एक प्रोटीन होता है जो कि हिपेरिन है। और ये कौन बनाता है? ये यकृत बनाता है, लीवर बनाता है। ऑप्शन नंबर ए जो इसका वो राइट आंसर। अमलगम मिश्र धातु में पाई जाने वाली मुख्य धातु कौन सी है? तो अमलगम किसका मिश्रण है? इसमें जो मेजर कंपोनेंट होता है वो पारे का, पारे को एच जी डिनोट करते हैं। और एकमात्र धातु जो कौन सी लिक्विड फॉर्म में पाई जाती है रूम टेम्परेचर के ऊपर, एकमात्र ऐसी धातु जो कि रूम टेम्परेचर पर लिक्विड अवस्था में पाई जाती है वो है पारा एच जी के नाम से जिसको हम बनाते हैं। और एक तो ये तो होगी धातु, अधातु कौन सी है? अधातु ब्रोमीन, ब्रोमीन हो जाएगी जो कि रूम टेम्परेचर पर लिक्विड फॉर्म में पाई जाती है। पेलेग्रा निम्न में से किस विटामिन के कारण होता है? तो पेलेग्रा किसकी? नियासिन के कारण। और नियासिन किसका नाम है? नियासिन हो जाएगा विटामिन बी थ्री का। ऑप्शन नंबर सेकंड जो इसका वो राइट आंसर रहेगा। विटामिन की अगर बात की जाए तो इसकी खोज किसके द्वारा की गई थी? तो इसकी खोज की गई थी आ, विटामिन का, हाँ नाम तो दिया था किसने? फंक ने। नाम किसने दिया था इसका? फंक ने इसका नाम दिया था। लेकिन अगर आपसे ये पूछे कि इसकी खोज किसने की थी, हॉपकिंस ने इसकी खोज की थी। और हॉपकिंस को नोबेल प्राइज भी मिला था उन्नीस सौ उनतीस के अंदर। 1912 में खोज की गई, लेकिन जो नोबेल प्राइज दिया गया वो उन्नीस सौ उनतीस में दिया गया था। नेक्स्ट, मछली के हृदय में कितने चैम्बर होते हैं? मछली के हृदय में दो चैम्बर होते हैं। अगर आपसे ये पूछे एम्फीबियन एम्फीबियन जो है वो आपके कह सकते हैं जैसे कछुआ हो गया जो पानी ज़मीन दोनों पर है, उनमें तीन चैम्बर और मनुष्य के अंदर, ह्यूमन के अंदर चार चैम्बर, यानी कि हृदय में कितने कोष्टक होते हैं, कितने चैम्बर होते हैं, दो हो गए मछली के अंदर। माइटोसिस जो है वो क्या है? तो माइटोसिस एक तरह की प्रक्रिया है जो किसके लिए, किसको बोलते हैं? कोशिका विभाजन जो होता है उसको आपका माइटोसिस बोला जाता है, या जिसको क्या बोलते हैं, समसूत्रण बोला जाता है इसको। और इसके साथ ही देखो कोशिका विभाजन दो चरण में होता है। पहले चरण में इसका केंद्रिका, केंद्रक का विभाजन होता है और सेकंड के अंदर जो कोशिका द्रव्य जो होता है उसका विभाजन होता है, तो इसको बोला जाता है माइटोसिस। कोशिका अध्ययन इसको क्या बोलते हैं? साइटोलॉजी बोला जाता है कोशिका के अध्ययन को। हड्डियों के अध्ययन को ओस्टियोलॉजी बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र कहाँ स्थित है? ये क्वेश्चन रहेगा आप सभी के लिए, आंसर कर देना इस क्वेश्चन का, नेक्स्ट क्लास में हम डिस्कस करेंगे। तो इस क्लास के अंदर इतनी क्वेश्चन रहेंगे, उम्मीद करता हूँ क्लास इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। क्लास के बारे में अपना वैल्यूएबल रिस्पॉन्स जरूर देना, क्लास आपको कैसी लगी। और जैसे कि इस बार हमने कुछ Haryana जी के क्वेश्चन, जीके के क्वेश्चन कुछ ऐड किए थे, उसके बारे में भी अपना रिव्यू जरूर देना। कोशिश करते हैं नेक्स्ट क्लास में कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसके अंदर ऐड किए जाए, ठीक है। बाकी Haryana जीके की क्लास हमने की थी, उसको आप जरूर देख लेना, क्योंकि उस क्लास के अंदर आपके जो प्रीवियस ईयर पेपरों के ऊपर बेस क्लास जो रहेगी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखो अगर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन अगर उठाए जाएंगे ना तो वहां से उनसे बाहर क्वेश्चन नहीं आएंगे। और दूसरी बात, इन प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन बनते हैं वो सारे हमने अच्छे तरीके से कवर कर रखे हैं। मतलब यूं मान सकते हो कि अगर आपको लास्ट रिवीजन करना है वो क्लास काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगी, तो वो आप देख सकते हैं Ours Education के ऊपर आपको Haryana करंट, Haryana जीके की जो मैराथन क्लास मिलेगी उसको आप देख सकते हैं। तो बस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहें, अपना ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।